हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। ये वीडियो उन लोगों के लिए है कि जो अपना कैरियर या फिर आप नेक्स्ट जो भी आपकी जॉब रोल है, अगर आप Cloud Computing के बारे में सोच रहे हैं और क्लाउड में आने के लिए सोच रहे हैं, तो यहाँ पे इस वीडियो में मैं बड़े ही बेसिक चीज़ में आपको एक कंसेप्ट जो है समझाता हूँ कि एक्चुअल में ये क्या है और किस तरीके से आपको इसको टैकल करना है and how you can learn and join the cloud community. ठीक है, तो बड़ा ही बेसिक सा समझाता हूँ मैं आपको कि बेसिक से कैसे चीज़ें होती हैं। मतलब एक छोटा सा सिनेरियो लेते हैं before cloud cloud before cloud computing and On-Primises. ठीक है, तो On-Primises के अंदर क्या होता था कि आपके पास जो हार्डवेयर होता है, ठीक है, कुछ मतलब चीज़ें होती हैं, कुछ टर्म्स होती हैं, तो बस मुझे यहाँ पे आपको एक चीज़ समझानी है कि आपको कैसे अपने आप को प्रिपेयर करना है, किस तरीके से आपको टैकल करनी है चीज़ें, वो मैं थोड़ा सा इस वीडियो में बताऊंगा। और वीडियो को पूरा देखना, अगर समझना है तो, अदरवाइज नहीं समझना तो कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अगर आप वाकई में सीरियस हैं तो आपको ये सारी छोटी-छोटी चीज़ें, वीडियोस पूरी देखनी पड़ेंगी और अपने आप को टाइम देना पड़ेगा, तभी आप वो चीज़ें कर पाओगे, अदरवाइज नहीं कर पाओगे। ये मेरा एक, मैं अपने एक्सपीरियंस पे बोल रहा हूँ। ठीक है, तो बड़ी ही एक सिंपल वे में समझाता हूँ कि जब हम On-Primises की बात करते हैं, आप लोगों ने अगर काम किया नहीं काम किया तो मैं बता देता हूँ कि On-Primises के अंदर क्या होता है, या फिर अगर आप लोकल डेटा सेंटर आप क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है। जब हम लोकल डेटा सेंटर क्रिएट करते हैं तो उसके अंदर हमें एक हार्डवेयर की रिक्वायरमेंट होती है। अब हार्डवेयर वो जो है हमारे सर्वर के लिए भी होता है और हमारे नेटवर्क के लिए भी होता है। ठीक है, फिर उसके साथ एक और टर्म ऐड हो जाती है स्टोरेज की। ठीक है, हार्डवेयर में हमारे सर्वर और इसके साथ हमारा नेटवर्क और यहाँ पे हमारे स्टोरेज। ठीक है, हमें यही तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है हमारे नेटवर्क के अंदर। फिर हमारी अलग-अलग टर्म्स होती हैं, जब हम सर्वर्स की बात करें, नेटवर्क की बात करें, स्टोरेज की बात करें, क्योंकि हमें हर चीज़ों में चाहिए होती है कि एक हमें हाई अवेलेबिलिटी मिले, ठीक है, हमें स्केलेबिलिटी मिले और आपको ऑन डिमांड मिले।
एक मतलब बेसिक सी नीड होती है कि हाई अवेलेबिलिटी है, स्केलेबिलिटी है। स्केलेबिलिटी क्या होती है, हाई अवेलेबिलिटी क्या होती है कि आपके जो रिसोर्सेज हैं वो अप टू डेट रहे, मतलब आपके जो रिसोर्सेज हैं वो अप रहे मैक्सिमम टाइम, यानी कि ट्वेंटी फोर इंटू सेवन में आपके रिसोर्सेज अप रहे। स्केलेबिलिटी में क्या है कि आपके पास रिक्वायरमेंट आती है तो आपके पास इतनी फ्रीडम हो कि आप अपने रिसोर्सेज को बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं और मतलब जो आप चाहें आप वो चीज़ें अचीव कर सकते हैं। चाहे आप, आप सर्वर लेवल पे बात करो, चाहे आप नेटवर्क लेवल पे बात करो, चाहे आप स्टोरेज की बात करो, ठीक है, यहाँ पे आपकी चीज़ें होनी चाहिए। अब ऑन डिमांड में क्या होता है, सपोज दैट किसी के पास कोई क्लाइंट आया, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, ठीक है, उसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, तो जितनी रिक्वायरमेंट अब वो चीज़ उसको डेमो करके दिखानी और उसके लिए एक हार्डवेयर लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करना, दैट इज टोटली क्वेश्चनेबल और टाइम टेकन प्रोसेस, ठीक है। अब उस केस में लोग बड़ा परेशान थे कि कैसे चीज़ें होंगी, उसके लिए या तो एडवांस में हार्डवेयर बुक करके रखो या फिर एडवांस में डिवाइसेस परचेज करके रखो, जिससे क्या था कि प्रॉब्लम होती थी एंड प्रॉब्लम होती भी है। तो मतलब अगर आप कोई हार्डवेयर परचेज करते हो, आप एक वन लाख रुपीज़ का आप एक सर्वर परचेज करते हो जिसका कोई यूज़ ही नहीं हो रहा, छः महीने यूज़ नहीं हुआ, एक साल तक उसको यूज़ नहीं हुआ क्योंकि क्लाइंट नहीं आया, तो उस केस में आपके ऊपर बर्डन हो गया उसका, जो आप एक लाख उसकी एक साल से आप उसकी कॉस्टिंग पे कर रहे हो, आपके ऊपर बर्डन आ गया। तो वो सब चीज़ें चैलेंज थे, अप, अप एंड डाउन्स थे, तो उन On-Primises के अंदर और लोकल डेटा सेंटर के अंदर ये चीज़ें यहाँ पे चैलेंज थी। तो अब यहाँ पे एक चीज़ समझने वाली बात है कि जो आपका सर्वर है, सर्वर चाहे आपके लाइनक्स है चाहे आपके विंडोज है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो ऑपरेटिंग सिस्टम है this will remain same in cloud as well, ठीक है, ये सारी चीजें वही रहेंगी, इसमें कोई चेंजेस नहीं है, आपके ओएस लेवल पे कोई चेंजेस नहीं है। आपकी जो रिक्वायरमेंट है, रिक्वायरमेंट इन द सेंस जो नेटवर्क के अंदर रिक्वायरमेंट है वो सेम है, और आपका जो स्टोरेज है उसके अंदर आपको मोर फीचर्स है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो ये जो तीन चीजें हैं यहाँ पे On-Primises के अंदर ये तीनों अलग-अलग यूजर, अलग-अलग, अ, रिसोर्सेज इन पे काम कर सकते थे और उनकी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी थी, क्योंकि काम इतना मुश्किल था कि वो एक पर्टिकुलर पर्सन या डेडिकेटेड पर्सन इन चीज़ों को संभालने के लिए चाहिए, ठीक है। बट अब क्या है कि Cloud Computing के अंदर क्या हुआ कि जो यहाँ पे बेसिक यानी कि जो अंडरलाइन चीज़ों के लिए जो स्ट्रगल था कि ऑन डिमांड, उसमें स्केलेबिलिटी, उसमें फिर हाई अवेलेबिलिटी, वो सब चीज़ों के अंदर जो चीज़ें थी, जो चैलेंज था, वो Cloud Computing के अंदर आपका ख़त्म होता है। ये बड़ी बेसिक चीज़ें मैं बता रहा हूँ आपको, ठीक है। बड़े ध्यान से समझना, क्योंकि इसको मैं पूरा ऐसे कंफ्यूजन नहीं करना, मेरे को ऐसे भर के नहीं लिखना, बड़े ही सिंपल तरीके से समझाना है। मेरी कोशिश ही है कि जो रिसोर्सेज थे, नेटवर्क थे, वो सब थे, ठीक है। अब ये सब कुछ सेम है आपके, यानी कि बड़े सिंपल हिसाब में यहाँ पे लिखता हूँ नेटवर्क, फिर आपके जो है ऑपरेटिंग सिस्टम, और फिर उसके बाद आपके स्टोरेज, ठीक है। अब ये देखो, ये चीज़ ना बड़ी बेसिक है, मतलब यही नीड है यार। मतलब ऑपरेटिंग सिस्टम में जैसे यहाँ पे मतलब जैसे टर्म चेंज हो जाएगी, जैसे कंप्यूट आ गया आपका, कंप्यूट मतलब आपकी जो सीपीयू पावर है, वो सब चीज़ें यहाँ पे इंक्लूड होती हैं। स्टोर के स्टोरेज के अंदर जहाँ आप आपके डेटाबेस हैं या मतलब आप डेटा स्टोर करते हो, सिंपल भाषा में रखता हूँ मैं इसको बिल्कुल। और नेटवर्क ये है कि जो आपका कम्युनिकेशन होना है, कि आपकी चीज़ें कैसे कनेक्टेड होती है, राइट। अब डिफरेंस क्या है, मतलब what what the thing makes cloud more popular, why and how, and क्या चीज़ है वो। अब मैं आपको एक बात बोल रहा हूँ कि ये तीनों चीज़ें सेम है। मैंने यहाँ पे भी यही बोला है कि चाहे वो आपका अंडरलाइन हार्डवेयर है, चाहे आपका क्लाउड है, ये ये भी सेम है। अब यहाँ पे क्या होता है कि जो Cloud Computing है उसका मतलब ये है कि आपको जो On-Primises या लोकल डेटा सेंटर के अंदर जो स्ट्रगल करना पड़ता था with hardware devices, with manual आपके सेटअप हैं, आपको आईएसपी भी चाहिए, आपको लोकल भी सेटअप करना है, ये सारी चीज़ें मतलब ये चैलेंज है। तो यहाँ पे आपको कुछ सर्विसेज मिलती हैं, उनको हम सर्विसेज बोलते हैं कि जो जो चीज़ें हम यहाँ पे स्ट्रगल है या किसी चीज़ में हम फेस करें, यहाँ पे हम उसको सर्विसेज बोलते हैं। अब सर्विसेज में क्या है, जैसे azure की मैं बात करूँ तो ये एक vm प्रोवाइड करता है, ठीक है, vm इसकी सर्विस है, वर्चुअल नेटवर्क इसकी सर्विस है, वर्चुअल नेटवर्क इसकी सर्विस है, load balancer इसकी सर्विस है, एप्लीकेशन गेटवे इसकी सर्विस है, ठीक है। और इसी तरीके से बहुत सारी सर्विस हैं। अब जैसे स्टोरेज में आ गया, अब स्टोरेज के अंदर आपके पास ब्लोब स्टोरेज है, फिर आपके पास टेबल स्टोरेज है, फाइल स्टोरेज है, ठीक है, फाइल स्टोरेज है, एक और मतलब इस तरीके से आपके पास सर्विसेज हैं। यहाँ पे मतलब एक कॉम्बिनेशन हो गया है कि कितनी सर्विसेज आपके पास अवेलेबल हैं, आपको उन्हें कैसे यूज़ करना है, ठीक है। तो उस तरीके से जब चीज़ें आपकी हैं और जो रिक्वायरमेंट आपकी है, यानी कि जो रिक्वायरमेंट आपको ये स्टोरेज, ऑपरेटिंग सिस्टम और नेटवर्क को फुलफिल करने की है, वो यहाँ पे एक एज एन सर्विस आपके पास अवेलेबल हो गई है, ठीक है। तो इसका जो सिंपल सा फंडा ये है कि Cloud Computing के अंदर आपको चीज़ें लर्न करनी है, यानी कि आपको जैसे vm के बारे में पढ़ना है, जो हमारा कंप्यूट के अंदर में आता है, तो vm के बारे में आप पढ़ोगे कि ये vm कैसे सेटअप होती है, क्या इसके अंदर फीचर्स हैं, क्या-क्या चीज़ें हम उसके ऊपर कर सकते हैं, किस तरीके से हम अपनी वीएम्स को सेटअप कर सकते हैं, जिसके अंदर आपकी बहुत छोटी-छोटी नीड्स होती हैं कि आपको एनआईसी कैसे मैनेज करना है, vm के ऊपर आपको ऑपरेटिंग सिस्टम क्या चाहिए, आप उसकी नेटवर्किंग कैसे सेट, देखो एनआईसी अलग है, एनआईसी में यहाँ पे दो रिक्वायरमेंट है, एनआईसी दो बना सकते हैं, लेकिन नेटवर्किंग कैसे सेटअप करोगे, कैसे कम्युनिकेशन करेगा, फिर उसके अंदर आप क्या एनएसजी रूल सेटअप करते हो, कैसे उसकी स्नैपशॉट क्रिएट होंगी, कैसे आप उसका सीरियल कंसोल ले सकते हो, क्या क्या चीज़ें आपको आ, मिलती हैं जब आप आपके vm में कोई ट्रबल शूट इशू आता है तो आपको कैसे ट्रबल शूटिंग करनी है। तो ये सारी चीज़ें आती हैं Cloud Computing के अंदर, क्लाउड के अंदर कि आपको ये vm के बारे में, यानी कि जो यहाँ पे तो जो हार्डवेयर था जिसको हम काम कर रहे थे, जिस पे उसको कैसे मैनेज कर रहे थे वो अलग चीज़ है, लेकिन यहाँ पे जब हमें किसी पब्लिक सर्विस प्रोवाइडर से कोई सर्विस मिल रही है तो हम उसको लर्न करते हैं कि हम उसको कैसे सीख सकते हैं। फिर वहाँ पे vm की बात होगी, यहाँ पे vm के साथ अगर मैं load balancer की बात करता हूँ तो यहाँ पे load balancer के अंदर इसका वर्क वर्किंग क्या है, कितने टाइप्स होते हैं, ये काम कैसे करता है। तो इस तरीके से चीज़ें होती हैं कि आपको ये सर्विसेज सीखनी है कि ये सर्विसेज कैसे काम करती है। तो Cloud Computing is nothing but आपको ये चीज़ें सीखने के लिए बोला जाता है कि आप जो कोई वेंडर है, कोई पब्लिक सर्वर है, सर्विस प्रोवाइडर है, जैसे कि एमएस का azure है और जी गूगल का जीसीपी है, अमेज़न का aws है, ओरेकल ओरेकल क्लाउड है, अलीबाबा क्लाउड है, रैकस्पेस क्लाउड है। तो ये सारी चीज़ें मतलब हर किसी की अपनी एक सर्विस है। इट्स नॉट अबाउट दैट कि आपको azure आता है, जीसीपी आता है। इसका मतलब ये है कि आप उनकी सर्विसेज को समझते हो, यू अंडरस्टैंड कि vm के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, मेरे को कैसे उससे काम कराना है, load balancer के अंदर क्या क्या चीज़ें होती हैं, मेरे को उससे कैसे काम कराना है, आपको क्या चीज़ें, क्या सर्विसेज हैं। जैसे स्टोरेज की हम बात करें कि ब्लॉब स्टोरेज के अंदर कहाँ आप यूज़ करोगे, टेबल स्टोरेज को आप कहाँ यूज़ करोगे, फाइल स्टोरेज को आप कहाँ यूज़ करोगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हैं कि जो आपको एक क्लाउड इंजीनियर बनाती हैं और एक Cloud Computing के बारे में आप जो है सीखते हो ये इस तरीके से काम करती है। और अगर आपने ये पूरी वीडियो देखी होगी तो ही आपको ये चीज़ समझ में आई होगी कि हमें जब Cloud Computing की बात होती है तो वहाँ पे हमें सर्विसेज सीखनी है कि जो भी सर्विस अवेलेबल है हमें उनको लर्न करना है कि वो सर्विसेज कैसे काम करती हैं। अब जैसे यहाँ पे जो मॉडल होते हैं, मॉडल जो हैं वो इस तरीके से हैं कि I A S A S P A A S and S A A S, ठीक है। लेकिन कुछ कंपनियां यहाँ पे भी हैं, यहाँ पे भी, बट अभी भी major work infrastructure as a service के ऊपर ही होता है। सो आप अच्छे से सीख सकते हो और आपको जॉब भी मिलेंगे, ऐसा कुछ नहीं है। सारी चीज़ों की रिक्वायरमेंट है, ज़रूरी नहीं है कि हर कोई ऑटोमेशन की तरफ भाग रहा है, ऐसा भी नहीं है, बट हर चीज़ अवेलेबल है, आप उस चीज़ को सीख सकते हैं। एक कोई भी टेक्नोलॉजी आप इनमें से उठा सकते हो, उसको आप लर्न कर सकते हो और उसी के बिहाफ पे आप आगे बढ़ सकते हो। तो आपको सर्विसेज सीखनी है कि वो कैसे काम करते हैं, उनके क्या-क्या फीचर्स होते हैं, क्या उसकी आउटकम हो सकती है, कैसे हम उसको यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये उम्मीद करता हूँ ये थोड़ा सी आपको हेल्प मिली होगी। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट में ओपनली पूछिए and I will try to answer that, और ज़रूरत होगी तो वीडियो बना के भी वो चीज़ आंसर करूँगा, ठीक है। So thank you so much for watching this video, have a good day, bye bye, जय हिंद।